Students, welcome back to the channel. कैसे हो आप सभी? आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के साथ काफ़ी इम्पोर्टेंट जानकारी डिस्कस करने वाली हूँ। स्टूडेंट्स, आप सभी को बता दें कि ऑनलाइन जो वेब पोर्टल पे इंफॉर्मेशन आ चुकी है, जो रजिस्ट्रेशन एंड उससे रिलेटेड काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी प्रोसेस है, जानकारी आ चुकी है, वो मैं आप सभी के साथ जो है डिस्कस करने वाली हूँ। स्टूडेंट, कब आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा, कब एडिटिंग होगी, क्या कुछ इन्फॉर्मेशन है वो जो पोर्टल पे आप लोगों के लिए पब्लिश कर दी गई, वो मैं आप लोग लोगों को जो है इस वीडियो में बताऊँगी। तो आप लोगों को वीडियो में लास्ट तक बने रहना ताकि जो भी जानकारी हो आप लोगों को जो है मिलती रहे। आप लोगों को ऑलमोस्ट किस डेज़ को रजिस्ट्रेशन करना है मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो रजिस्ट्रेशन जो रहेगा वो फेब में ही हमें देखने के लिए मिलेगा। ऑलमोस्ट जो रजिस्ट्रेशन रहेगा वो हम लोग ये तो नहीं बोल सकते कि हंड्रेड परसेंट इसी डे को देखने के लिए मिलेगा, बट जो काउंसलिंग रहेगी वो फेब से जो ज़्यादा लेट नहीं होने वाली है, because आप सभी को पता होगा कि फेब से ज़्यादा लेट कभी भी pgi Rohtak एडमिशन नहीं कराया है एंड इस बार भी नहीं कराने वाला, because उससे ज़्यादा लेट अगर होता है एडमिशन तो हर साल सेशन लेट नहीं किया जा सकता। इस वजह से जो काउंसलिंग रहेगी वो जल्दी ही आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी एंड ऑलमोस्ट जो काउंसलिंग रहेगी वो पंद्रह से बीस फेब के बीच में आप लोगों को देखने के लिए मिल सकती है। मे बी हैपन्स इससे पहले भी हो सकती है, बट ऑलमोस्ट ये जो डेट है इन चीज़ों को फॉलो किया जाने वाला है। बात करें एडिटिंग, एडिटिंग के लिए यहाँ पर पहले आप लोगों को समय दिया जाएगा दो से तीन दिन का, जो कि रहेगा चॉइस फिलिंग के लिए। एडिटिंग के लिए आप लोगों को दिया जाएगा वन डे एंड आप लोग उस पर्टिकुलर डे को एडिट कर पाएंगे। अपनी जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों ने जो भी चॉइस फिलिंग की होगी आप लोग उसको एडिट कर पाएंगे। Then आप लोगों को जो चॉइसेस फिल करनी होगी एंड चॉइस लॉकिंग करनी होगी, that is very important thing student. आप लोगों ने जो भी चॉइस फिल की होगी आप लोग इस पर्टिकुलर डे को चॉइसेस को लॉक कर सकते हैं। एंड then यहाँ पर फाइनली डे आ जाएगा दो से तीन दिन के बाद, जो कि रहेगा प्रोविजनल अलोकेशन ऑफ लिस्ट। जो सीट अलॉट होनी है उनका जो डे है वो आ चुका होगा एंड सीट जो है अलॉट की जाएंगी and seat allocation list official website पर, जो पोर्टल वाली ऑफिशियल वेबसाइट जो कि मैंने आप लोगों को बता रखी है वहीं पर पब्लिक कर दी जाएगी। एंड then अगर आप लोगों को लगता है कि अलोकेशन लिस्ट गलत है तो आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए दोबारा से यूनिवर्सिटी को इशू भेज सकते हैं। उसके बाद एक फ़ाइनल लिस्ट जो है आप लोगों को सेंड की जाएगी, ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है पब्लिक की जाएगी, जिसमें फाइनली जो है ये लिखा होगा कि किस पर्टिकुलर कैंडिडेट को एडमिशन मिला, किस पर्टिकुलर कैंडिडेट को एडमिशन नहीं मिला। मतलब अलोकेशन जो लिस्ट रहेगी वो आप लोगों को फाइनल जो है अलोकेशन लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगी। Then यहाँ पर जो रहेगा आप लोगों को फीस जमा करनी होगी, उसके लिए आप लोगों को एक से दो दिन का समय जो है दिया जाएगा आफ्टर the list and आप लोग उसमें फ़ीस जमा कर सकते हैं एंड आप लोगों को उसके बाद करवाने होंगे अपने डॉक्यूमेंट चेक pgi में जाकर, जैसे कि मैंने आप लोगों को बता रखा है। इसमें भी आप लोगों को एक से दो दिन का समय आप लोगों को दिया जाएगा। उस ड्यूरेशन पे आप लोगों को अपने डॉक्यूमेंट जो है चेक करवाने होंगे एंड आप लोगों को डॉक्यूमेंट चेक करवाने के बाद आप लोगों का एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। तो इस वजह से आप लोगों को एडमिशन लेटर को डाउनलोड कर लेना होगा। एडमिशन लेटर जैसे ही डाउनलोड होगा आप लोगों का एडमिशन लेटर को जिस भी कॉलेज में आप लोगों का एडमिशन हुआ है वहाँ पर आप लोगों को सबमिट करवा देना होगा। Then यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट की अगर डेफिशिएंसी रहेगी तो उसके लिए भी आप लोगों को एक डेट दी जाती है। उस पर्टिकुलर डेट तक आप लोगों को डॉक्यूमेंट की डेफिशिएंसी को पूरा करना होगा। Then आप लोगों को कॉलेज में अलॉट होने का एक डे दिया जाएगा, जिससे पहले आप लोगों को कॉलेज में जाना होगा। Then आप लोगों को उससे पहले ऑलमोस्ट टेन डेज़ का समय दिया जाएगा, उससे पहले आप लोगों को कॉलेज में प्रेजेंट होना होगा। ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे एक नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.